हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। बच्चों, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे SCERT के द्वारा शुरू किए गए रीडिंग कैंपेन के तहत इंग्लिश की worksheet नंबर 20, जो कि क्लास फोर्थ की worksheet है और आज का डेट है बच्चों सेकेंड नाइन्थ ऑफ फरवरी 2022 और इसकी थीम है A Tale to Tell. बच्चों, आप यहाँ अपना नाम लिखेंगे और यहाँ आप अपनी टीचर का नाम लिखेंगे। चलिए इस worksheet को स्टार्ट करते हैं। Good morning dear students, hope you are doing well. उम्मीद है कि आप सभी बहुत अच्छा कर रहे होंगे। Today let's read aloud a story together. तो चलिए आज हम एक कहानी को एक साथ में ज़ोर ज़ोर से पढ़ते हैं। This is Jumbo. Jumbo is a happy little hippopotamus who lives in the jungles of Africa. तो ये है हिप्पो और इसका नाम है जंबो और ये रहता है अफ्रीका के जंगल्स में। And this is Mithu the little parrot from India and he is Jumbo's best friend. और ये है मिट्ठू जो कि एक पैरेट है और ये इंडिया से है और ये जंबो का बेस्ट फ्रेंड है। One day his friend Mithu the little parrot visited him from India. तो एक दिन जो ये पैरेट है यानी मिट्ठू है वो अपने फ्रेंड जंबो से मिलने के लिए गया। Jumbo was very happy to see his friend. तो जंबो अपने फ्रेंड को देखकर बहुत ही खुश हुआ। He took along his friend Mithu to introduce him to his friends. तो वो मिट्ठू को लेकर गया अपने फ्रेंड्स के पास, अपने फ्रेंड से उसे मिलवाने के लिए। Mithu met Montu the monkey, Tik Tik the chameleon and Hugu the elephant. तो यहाँ पे देखो जो मिट्ठू है वो किस किस से मिला? वो मोंटू यानी मंकी से मिला, टिक टिक यानी कि कैमलियन से मिला और हुगू यानी कि एलिफेंट से मिला। They were all very happy to meet Mithu. और ये सभी मिट्ठू से मिलकर बहुत खुश हुए। The friends spent the whole day playing hide and seek. ये सभी फ्रेंड्स मिलकर पूरे दिन इन्होंने हाइड एंड सीक यानी कि छुपन छुपाई का गेम खेला। They ate delicious fruits. उन सभी ने बहुत ही टेस्टी फ्रूट्स खाए। It was a day full of fun. और आज के दिन इन सभी ने मिलकर बहुत ही ज़्यादा फन किया, मस्ती करी।
Dear students, hope you enjoyed meeting Jumbo and his friends. उम्मीद है कि आप सभी जंबो और उसके फ्रेंड्स से मिलकर बहुत खुश हुए होंगे। Give a suitable name और टाइटल टू द स्टोरी. तो आपको इस स्टोरी को एक टाइटल देना है, यानी इसका एक नाम सोचकर लिखना है। तो चलिए इसका नाम हम लिख लेते हैं। तो बच्चों, आप इस कहानी का नाम जंबो एंड पैरट ये रख सकते हैं। अगर आप कुछ और नाम रखना चाहें तो वो भी रख सकते हैं। नेक्स्ट है which games do you like to play with your friends. आप कौन सी गेम अपने फ्रेंड्स के साथ खेलना पसंद करते हैं? Share with your teacher and friends. तो उस गेम का नाम और उसके बारे में आप जो भी चीज़ें जानते हैं वो अपने टीचर के साथ और अपने फ्रेंड्स के साथ आपको शेयर करना है। नेक्स्ट है do you remember any of the stories your grandparents use to tell you. क्या आपको कोई भी वो कहानी याद है जो आपके दादा दादी या नाना नानी आपको सुनाया करते थे? Share them with your friends and teacher. तो उनको भी आप अपने फ्रेंड्स और टीचर के साथ शेयर करेंगे, ठीक है। नहीं, जो भी आपको कहानी याद है वो कहानी आप अपनी टीचर को सुना सकते हैं। नेक्स्ट है बच्चों टॉक टाइम। यहाँ पे आपको एक पिक्चर दिखा रखी है। इस पिक्चर में आपको ध्यान से देखकर ये इमेजिन करना है कि ये दोनों लोग आपस में क्या बातें कर रहे हैं। इनकी बातचीत को आपको ज़ोर ज़ोर से बोलना है और फिर अपनी कॉपी में लिखना है, ठीक है बच्चों। तो चलिए इसका आंसर हम लिख लेते हैं। तो बच्चों इस पिक्चर में देखो, ये जो अंकल हैं ये बोलते हैं we are going to play, हम खेलने जा रहे हैं। Would you like to play with us, क्या तुम भी हमारे साथ खेलना पसंद करोगी? तो ये आंटी बोलती हैं यस why not, हाँ क्यों नहीं। चलिए आगे देखते हैं। बच्चों अब आपके पेरेंट्स के लिए सुझाव है कि जंगल में पाए जाने वाले विभिन्न पशु एवं पक्षियों के बारे में बच्चों के साथ चर्चा कीजिए एवं उन्हें बताइए कि हम किस प्रकार से उन्हें विलुप्त होने से बचा सकते हैं। तो ये थी आज की हमारी इंग्लिश की worksheet एंड I hope आप सभी को ये worksheet बहुत ही अच्छे से समझ में आई होगी। बच्चों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो उसको ज़रूर लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.